हालो फ्रेंड्स जैमाता की सभी को मेरी तरफ से फ्रेंड्स मेरे पास काफी दिन से रिक्वेस्ट आ रही थी कि भीया धोलक पैच बताओ धोलक पैच बताओ तो आज मैं आप सबके सामने लेके आया हूँ धोलक पैच और यह धोलक पैच SPT 20 में और 20X में और 20 Pro में सेम ही है कोई डिफरेंस नहीं है सेम वही नंबर है वही सारा हलका फुलका प्रो में थोड़ा सा फरक है बाकी सब सेम ही है तो चलिए हम सुरू करते हैं सुरू करते हैं वन कॉलम से इसमें हमें इस्टुमेंट रखना है आई 22 इसका लेवल रखना है पूरा 100 और पीछ रखनी है इसकी प्लस 3 डिके रखना है इसका 85 ठीक है फ्रेंस और हम चलते हैं सेटिंड नंबर पर इसमें यूज करना है आपको L06 और इसका वोल्यूम रखना है आपको पूरा 127 पीछ रखनी है इसकी आपको प्लस 4 डेके रखना है इसका 60 ठीक है चलते हम थर्ड नंबर पर इसका साउंड है 24 और लेवल रखना है आपको 121 पीछ रखनी है इसकी प्लस 3 और डेके रखना है इसका 65 और फ्रेंस जो यह सेकंड नंबर पर है यही 4 नंबर में यूज होगा यही 4 नंबर में यूज होगा और जो इसमें तीसरे नंबर पर चाटी है जो यहीं यहां 7 नंबर पर सेम ही है बिलकुल यह चारों बिलकुल सेम रहेंगे हम सीधा सुरू करते हैं 5 नंबर से इसका सांड है आई 21 और इसका लेवल रखना है आपको 80 और पिछ रखनी है इसकी माइनस दो ठीक ही रखना है आपको इसका 65 किका फ्रेंड्स चलते हैं 6 नंबर पर इसका इस्टुमेंट नंबर रखना है आपको आई 22 लेवल रखना है आपको 85 और पिछ रखनी है आपको प्लस 6 और देके रखना है इसका 77 और यह तो फ्रेंड्स मैंने बता ही दिया और आते हैं हम चल्ले पे जो इसका चल्ले का साउंड है हम एबैंक में करते हैं एबैंक में एफ एफ 40 और इसका लेवल रखते हैं पूरा 100 और पिछ रखते हैं इसकी माइनस साथ डेके रखना है आपको 64 चलते हैं हम दूसरे बैंक में इसमें रखना है आपको साथ 27 और लेवल रखना है इसका 65 पिछ माइनस 3 और टिके रखना है इसका 50 तो मारा डोलक का पैच रेडी हो गया है मैं इसको कोशिश करता हूं बजाने की अच्छा लगा होगा आप ऐसे ही मुझे फ्रमाइश करते रहे हैं मैं कोशिश करूंगा आप सबकी फ्रमाइश पूरी करने को तेंक यूँ झाल झाल